सबरी बोली, यदी रावन का अंतर नहीं करना होता, तो राम तुम यहां कहां से आते राम कमफीर होते वे और कहा कि भ्रम्म न पड़ो माते, राम क्या रावन का बद करने आया है अरे रावन का बद तो लक्ष्मन अपने पेर से बान चला कर सकता है राम हजारों कोश चल कर इस गहन बन में आया है तो केवर तुम से मिलने आया है माते ताकि हजारों बर्स बाद जब कोई पाखंडी भारत के अस्तित्तु पर परस्न खड़ा करे तो इतिहास चिला कर उतर दे कि इस राष्ट को छत्री राम और उसकी भिलनी माने मिलकर गढ़ा था जब कोई कपटी भारत की परमप्रावों पर उंगली उठाए तो काल उसका गला पकड़ कर कहे कि नहीं यह एक मात्र ऐसी सब्यता है जहां एक राजपूत्र बन में परतिक्षा करती एक दरिदे बनवासनी से भेट करने के लिए चोदर वर्स का बनवास स्विकार करता है राम बन में बस इसलिए आया है ताकि जब योगों का इतिहास लिखा जाए तो उसमें अंकित हो की सत्ता जब पैदल चलकर समाज के अंतिम ब्यक्ति तक पहुँचे तभी वह राम राज्य है राम बन में इसलिए आया है ताकि भविश्य इस्पनर रखे कि परतिक छाए अवस्य पुरी होती है सवरी एक टक राम को निहारती रही राम ने फिर कहा कि राम की बन यात्रा रावन युद के लिए नहीं है माता राम की यात्रा प्रारम हुई है भविश्य के लिए आदर्स की अस्थापना के लिए राम आया है ताकि भारत को बता सके कि अन्याय का अंत करना ही धर्म है राम आया है ताकि युगों को सीख दे सके कि विदेश में बठे या सत्रु की समाप्ति के लिए आवस्थ है और राम आया है ताकि युगों को बता सके कि रावनों से युद्ध केवल राम की सक्ति से नहीं बलकि पन में बैठी सबरी और के आसिरवा से जीते जाते हैं सबरी की आँखों में जल भर आया था उसने बात बदल कर कहा कंद खाओगे राम राम मुस्कुराए बिना खाए जाओंगा भी नहीं माते जैस्री राम जैस्री राम